Hello dear friends and dear students, welcome back to our channel. आज का हमारा video class twelfth Rajasthan board subject English के ग्रामर टॉपिक preposition पर रहेगा। ये preposition आपके बोर्ड क्लास के पेपर में टू मार्क्स का होगा और हम preposition जो है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग करने वाले हैं और आपके सिलेबस में class 12th में preposition ऑफ मोशन, गति दर्शाने वाले preposition. preposition कौन क्या होते हैं? सबसे पहले किसी भी नाउन या प्रोनाउन से पहले आकर, किसी भी नाउन और प्रोनाउन, संज्ञा और संज्ञ सर्वनाम से पहले आकर उस संज्ञा और सर्वनाम का संबंध पूरे वाक्य के साथ दर्शाना preposition कहलाता है। तो आपके सिलेबस में जो preposition है उसमें मोशन से related to, from, into, upon etcetera. Preposition of time समय सूचक होंगे, preposition ऑफ स्पेस और प्लेस स्थान सूचक होंगे, ऑन, इन, अराउंड एटसेट्रा। और एक और है preposition ऑफ मेंटल एटीट्यूड, मानसिक दृष्टिकोण से रिलेटेड preposition होंगे। ठीक है, तो ये सब टाइप के जो preposition हम कंटिन्यू पढ़ेंगे और इम्पोर्टेंट जो होंगे उनको हम ज़रूर पढ़ेंगे, उनके एग्जाम्पल पढ़ेंगे। ओके फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, और preposition का अर्थ हिंदी में पूर्व सर्ग होता है। क्या होता है? पूर्व सर्ग। तो चलिए हम वन बाय वन करके हम सभी preposition जो हैं इम्पोर्टेंट और उनके रूल और उनके एग्जाम्पल हम करेंगे और ये हमारा preposition का Part-1 होगा। तो चलिए, यदि, यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स और साथीगण को ज़रूर ये वीडियो शेयर करें ताकि उन्हें भी इन चीज़ों के बारे में जानकारी अवेलेबल हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है ऑन का प्रयोग। ऑन के प्रयोग में पहला नियम यह कहता है कि यदि कोई वस्तु दूसरी वस्तु पर इस तरह से पड़ी हो जिसमें स्पर्श करती हो, टच करती हो, ठीक है, टच करना मतलब होता है जैसे ये एक टेबल है और टेबल के ऊपर कोई चीज़ पड़ी है, चेयर पर, कुर्सी पर, कहीं पर भी, किसी भी आंगन पर कोई चीज़ पड़ी है तो टच करती हुई पड़ी हुई है तो वहाँ पर ऑन का यूज किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल लिखा हुआ है, the pen is on the table, pen table पर है। We are sitting on floor, हम आंगन पर बैठे हैं। तो ऐसी चीज़ें जहाँ पर किस कोई दूसरी चीज़ पर स्पर्श करती हुई बैठे या रखी हुई हो तो वो ऑन का यूज होता है। एक पूरे दिन की अवधि को दर्शाने हेतु, जैसे एक पूरा दिन on Monday, on Sunday, on Tuesday, यानी दिन के नाम से पहले ऑन का यूज। ऑन ट्वेल्व दिसंबर, यहाँ पर बारह दिसंबर की बात हो रही है तो एक दिन की बात हो रही है। ऑन जून फिफ्टीन, पंद्रह जून के दिन। तो यहाँ पर ऐसे दिन बताने वाले वर्ड से पहले ऑन का प्रयोग। On Independence Day, on birthday. किसी अवसर का जिक्र करने से पहले, कोई भी अवसर ओकेजन आता है तो ऑन मैरिज, ठीक है। I went to his village on his marriage, उसकी मैरिज पर मैं उसके गांव गया। ऑन अराइवल, उसके आने पर। ऑन मीटिंग, मीटिंग में, मीटिंग होने पर। ऑन डिपार्चर, जाने पर, उसके जाने, ठीक है। तो ये अवसर है, समय के भाग हैं, वहाँ पर ऑन preposition यूज किया जाता है। कोई उद्देश्य बताने के अर्थ में, we went on a tour, हम एक टूर पर गए, यात्रा पर गए, ठीक है। We went, we attend, we went on a pilgrimage, हम एक तीर्थ यात्रा पर, तीर्थ यात्रा पर गए। विषय वस्तु बताने के अर्थ में, he wrote a book on dowry, उसने दहेज पर एक किताब लिखी, तो ये उसका विषय है काम करने का। He is working on child labour, वह चाइल्ड लेबर पर काम कर रहा है, यानी चाइल्ड लेबर बाल मजदूरी, बाल श्रम पर कुछ वर्क कर रहा है। तो ये उनके उद्देश्य हैं, उनके कार्य हैं। फिर हमारा सेकंड preposition आ जाता है इन। जब कोई वस्तु पहले से किसी दूसरे वस्तु के अंदर हो, यानी ये बताने की कोशिश की जा रही है कि कोई भी परिवेश है बंद या तीन, आ, कोई भी मतलब ऐसा परिवेश जहाँ पर कोई चीज़ पहले से मौजूद हो, रखी हुई हो, वहाँ पर इन का यूज किया जाता है। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे my books are in my bag, मेरी किताबें मेरे बैग में हैं, तो पहले से ही मौजूद हैं, ठीक है। We are in our room, हम हमारे कमरे में हैं, ठीक है। इसके अलावा और इनका यूज किन के साथ होता है, डायरेक्शन यानी दिशा, ईयर यानी वर्ष, मंथ यानी महीना, सीजन यानी ऋतु, प्रहर जो होते हैं दिन के जो समय होते हैं, मॉर्निंग, इवनिंग एटसेट्रा। अवस्था it state यानी उम्र, एक व्यक्ति की उम्र, अवस्था, आयु अवस्था। युग यानी एज, व्यवसाय यानी प्रोफेशन, वोकेशन, पोशाक यानी ड्रेस। तो ऐसे शब्द जहाँ पर यूज किए जाते हैं उनसे पहले आप इन preposition का यूज कर सकते हैं, जैसे in the west, in the north, in the west, वापस ईस्ट, वेस्ट और साउथ, सभी दिशाओं के नाम से पहले इन का प्रयोग। कोई भी वर्ष हो उससे पहले इन का प्रयोग। उन इन 2020, इन 1947, इन ट्वेंटी सेंचुरी, यहाँ पर ये ट्वेंटी सेंचुरी बीसवीं शताब्दी की बात हो रही है। In summer, in winter, in autumn, in spring, ये ऋतुओं की बात हो रही है। In the morning, in the evening, in the afternoon, यहाँ पर इनका यूज। इन चाइल्डहुड बचपन में, इन टीनेज किशोरावस्था में, इन ओल्ड एज वृद्धावस्था में, ये उम्र की अवस्था की बात की जा रही है। इन गोल्डन एज स्वर्ण काल में। इन टीचिंग प्रोफेशन बताया जा रहा है यहाँ पर, काम धंधा। I am in teaching, मैं टीचिंग में हूँ, मतलब अध्ययन के, अध्यापन के व्यवसाय में हूँ। In sari, in coat, the women that is standing there in sari, वो महिला जो वहाँ पर साड़ी में खड़ी है, या the person who is wearing, who is in coat, जो कोट में है यानी कोट पहना हुआ। इन प्लस अगर ड्रेस का नाम आता है तो उसका अर्थ हो जाता है, मीनिंग हो जाता है वो वो कपड़ा पहना हुआ है। नेक्स्ट हमारा preposition आ जाता है बिटवीन। बिटवीन का यूज़ जब कोई वस्तु दो वस्तुओं के बीच में हो, यानी कोई भी दो चीज़ें हो और उसके बीच के चीज़ की बात होती हो तो बिटवीन का यूज़ होता है। Okay, the mangoes were distributed between two brothers. तो जब भी वहाँ पर बिटवीन का यूज कराना होगा तो वहाँ पर आपको कुछ ऐसी चीज़ पीछे दी होगी जहाँ पर आपको लगेगा, बताया जाएगा कि ये दो चीज़ों के बीच की बात की जा रही है कि आम जो है दो भाइयों के बीच में बांट दिए गए, तो यहाँ पर टू ब्रदर का मेंशन हुआ है। एक पिताजी ने अपनी प्रॉपर्टी अपने दो बेटों के बीच में बांट दी। The father has distributed his property between his two sons. तो ऐसा भी उदाहरण एग्जाम्पल देखने को मिलता है। नेक्स्ट है अमंग। अमंग का मतलब भी होता है बीच में, ये बिटवीन का उल्टा है। बिटवीन में बात की जाती है दो के बीच की, लेकिन अमंग के बात की जाती है दो से अधिक कितने ही बीच की, ठीक है, यानी दो से अधिक के बीच की बात, जब कोई वस्तु दो से अधिक वस्तुओं के बीच में हो। The teacher was sitting among the students, teacher जो थे uh, वो विद्यार्थियों के बीच में बैठे हुए हैं। The sun shines among the star, the moon shines among the star, चंद्रमा तारों के बीच चमकता है। तो यहाँ पर बीच में बात हो रही है और दो से ज़्यादा की बात हो रही है। फिर नेक्स्ट preposition है बाई। बाई का अर्थ होता है के द्वारा। हमने पैसिव पढ़ा है टेंथ क्लास में और इलेवेंथ में भी पढ़ा होगा आपने, जहाँ पर भी पैसिव किया जाता है तो पीछे बाई प्लस सब्जेक्ट का यूज किया जाता है ऑब्जेक्ट दिखाने के लिए। तो वहाँ पर कोई कर्ता दिखाने के लिए, जैसे the Ramayana was written by Valmiki, Ramayan लिखी गई थी किसके द्वारा? वाल्मीकि के द्वारा। तो यहाँ पर द्वारा कर्ता बताने के लिए बाई का यूज होता है। He earn money by hard work, उसने धन बड़े ही मेहनत से कमाया, मेहनत करके, मेहनत से, मेहनत के द्वारा, तो इस तरह से बाई का यूज। नेक्स्ट है इम्पोर्टेंट पॉइंट, यात्रा का साधन करने के, हम जो ट्रेवलिंग करते हैं, यात्रा करते हैं, किसके द्वारा करते हैं, तो उसको बताने के लिए बाई का यूज करते हैं। He reached India by air. By air का मतलब होता है हवाई जहाज के मार्ग से, बाई सी समुद्री मार्ग से, बाई शिप जहाज से, ठीक है, तो इस तरह से बाई यूज करना है। The parcel has been sent by bus, parcel को बस से भेजा गया है, by car, by road, by train. तो आपको इस तरह से जब क्वेश्चन आए तो वहाँ पर आपको बाई वाला ऑप्शन चूज करना है। किसी के पास आ, किसी के पास या के अर्थ में, यानी कोई किसी के पास बैठा हो तो बाई का यूज होता है। फिर एक और है तक, कोई समय सीमा बताने के लिए तक, जैसे रविवार तक, अगले महीने तक, अगले साल तक, तो वहाँ पर बाई यूज कर सकते हैं। There is a temple by the village, गांव के पास एक टेम्पल है, एक मंदिर है, तो यहाँ पर बाई किस मीनिंग में है, पास में, ठीक है। शी ऑलवेज सिट्स, वह हमेशा बैठती हैं बाई मी, बाई मी यानी मेरे पास, ठीक है। तो इस तरह से आप ध्यान रखें। We shall have completed the course by new year, हम नए साल तक कोर्स जो है पूरा कर चुके होंगे। तो यहाँ पर ये बाई जो है फ्यूचर में, फ्यूचर परफेक्ट टेंस का अगर यूज होता है तो वहाँ पर बाई यूज किया जाता है। ये preposition यहाँ पर इस तरह से यूज की जा सकती हैं नए साल तक के अर्थ में। नेक्स्ट चलते हैं इनटू का यूज। सिंपल है और बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि जब कोई परिवेश यानी कोई जगह है पहले से मौजूद है तो वहाँ पर इन का यूज करते हैं जो पहले पढ़ लिया था, लेकिन कोई चीज़ गति करके उसके अंदर जाती है, ठीक है, चलकर, जंप करके, मूवमेंट करके, तो वहाँ पर इनटू का यूज़ किया जाता है। किसका यूज़ किया जाता है? इनटू का। जब कोई वस्तु गति करके दूसरी जगह में प्रवेश करती है, the lion jumped into the well, lion ने वेल कुएं में जंप किया तो अंदर गया। They are coming into the room, वे कमरे में आ रहे हैं। तो इस तरह से मूवमेंट करके कहीं किसी प्लेस में आ, की तरफ जाना। फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब होता है से, ठीक है, इसका आ, दो तीन आ, अर्थ में इसका उपयोग किया जाता है। जैसे जब कोई वस्तु दूसरी वस्तु से दूर हो जाए या अलग हो जाए, यानी पार्ट हो जाना, अलग हो जाना, तो a leaf fell from the tree, एक पत्ता जो है वो पेड़ से गिरा, तो पेड़ से वो पत्ता नीचे हो गया, अलग हो गया, तो फ्रॉम का। तो कोई चीज़ जब किसी दूसरी वस्तु से अलग हो जाना है तो उसको फ्रॉम का यूज करें। The lesson has been taken from the first book, ये पार्ट जो है वो पहली किताब से लिया गया है। तो आप इन एग्जाम्पल से अच्छी तरह से आप सीख रहे होंगे। समय की शुरुआती बिंदु को दर्शाने के लिए फ्रॉम बर्थ टू डेथ, जन्म से लेकर मृत्यु तक, यानी जब शुरुआती पॉइंट दिखाते हैं तो फ्रॉम का यूज होता है। जैसे सोमवार से शनिवार तक from Monday to Saturday, January to from January to December, जनवरी से दिसंबर तक।
परिवार से संबंध दिखाना, यानी कोई भी व्यक्ति अपना संबंध बताता है, परिवार से रिलेट रखता है, संबंध रखता है, तो वहाँ पर फ्रॉम का यूज़ किया जाता है। जैसे he comes from a noble family, वह एक अच्छे परिवार से आता है, आता है मतलब संबंध रखता है, तो कम फ्रॉम जहाँ पर हो जाता है उस परिवार से संबंध रखना। दूसरा है अवस्था परिवर्तन, कोई भी चीज़ दूसरी चीज़ में परिवर्तित हो जाती है। जैसे curd is made from milk, दही दूध से बनता है, तो यहाँ पर दूध का रूप किस में बदल गया है, कर्ड में, तो दही ने किसका रूप छोड़ा, मिल्क का, तो यहाँ पर फ्रॉम का यूज, अवस्था परिवर्तन। फिर कारण बताने में, he is suffering from fever, वह बुखार से पीड़ित है, उसके पीड़ा का कारण क्या है, फीवर, तो यहाँ पर रीजन बताने के लिए। नेक्स्ट preposition है विथ। विथ का मतलब होता है साथ, या एक और मीनिंग होगा जो अगले में होगा, नियम में होगा, के, के साथ में, जैसे हम किसी के साथ का अर्थ बताते हैं कि मैं उसके साथ जाता हूँ, मैं उसके साथ भोजन करता हूँ, तो साथ के अर्थ में। I always go to school with my sister, मैं हमेशा अपनी बहन के साथ स्कूल जाता हूँ या जाती हूँ, तो यहाँ पर with. We went to market with your family, हम तुम्हारी फैमिली के साथ मार्केट गए। uh, किसी कार्य के साधन को बताने के लिए, यानी uh, कार्य करना, कोई काम करते हैं तो हम किस साधन से करते हैं, किस साधन की हेल्प से करते हैं, ये ध्यान रखना आप। जिस साधन की हेल्प से करते हैं उस सोर्स से पहले, साधन से पहले विथ का यूज किया जाता है। दे डग, उन्होंने खोदा, द फील्ड, खेत को, विथ अ स्पेड, फावड़े से खोदा, फावड़े की मदद से खोदा, तो यहाँ पर जिसकी मदद से हम काम करते हैं विथ का यूज किया जाता है। फिर नेक्स्ट है टू। टू का यूज किसी के निकट जाना या मिलने की स्थिति में, हम किसी स्थान को छोड़कर जब अगले स्थान की तरफ जाते हैं तो जिस स्थान की तरफ जाते हैं तो उसके लिए टू का यूज करते हैं। I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूँ, तो स्कूल की तरफ जा रहा है, उससे मिलेगा, उससे उनका मिलन होगा, तो जहाँ पर जिन चीज़ों का मिलन होगा उसी, उस एक्टिविटी में हम टू का यूज करते हैं, उसके निकट जा रहे हैं, ठीक है। They are coming to me, वे मेरे पास आ रहे हैं, मतलब मुझसे मिलने आ रहे हैं। समय की अंतिम अवधि या समय सीमा दिखाने के लिए, माय फादर वर्क हियर, मेरे पिताजी काम करते थे यहाँ पर फ्रॉम 1991 टू 1995, उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ पंचानवे तक, जहाँ पर फ्रॉम किया था स्टार्टिंग में, इससे पहले वाले में वहाँ पर भी टू देखा था, तो स्टार्टिंग पॉइंट पर फ्रॉम लगता है और एंडिंग से पहले टू का भी, तो यहाँ पर फ्रॉम का मतलब से और टू का मतलब होता है तक।
नेक्स्ट है across, preposition number ten across. Across का मतलब होता है के पार, ठीक है। कोई भी सड़क, पानी, नदी, तालाब हो तो उसके पार की बात करते हैं हम, आर पार की बात करते हैं, तो एक्रोस का यूज किया जाता है। जब कोई वस्तु गति करके दूसरी छोर की तरफ जाती है या किसी जगह के पार हो। He swam across the river, वह नदी पार करके तैर कर, तैरा उसने, नदी को पार किया तैर कर, ठीक है। तो ऐसे एग्जाम्पल हो सकता है the bridge, B R I D G E, the bridge is across the road, across the road. Bridge यानी पुल जो है वो रोड के पार हैं। तो ये टेन preposition हमारे वीडियो, आज के वीडियो में रहेंगे और preposition के पार्ट वन में रहेंगे। preposition से रिलेटेड नेक्स्ट पार्ट जो है हम बहुत ही जल्दी लेकर आएँगे। तो आज आप इन preposition को अपनी नोटबुक में लिखें, इतने सारे एग्जाम्पल्स लिखें और इनके जो रूल्स हैं वो आप अवश्य लिखें। इनके, इनसे रिलेटेड आपके लिए ये इनफ रहेगा। आपके एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड सवाल आएगा, कोई भी सवाल डाल देंगे, ठीक है। जैसे ही सवाल डाल के पीछे ऑप्शन देंगे, ठीक है, ही इज़ कमिंग ब्लैंक और पीछे ऑन, इन, टू, इस तरह से ऑप्शन देंगे। तो यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर वो ज-, वो लिख देता हूँ, ही इज़ कमिंग खाली ब्लैंक मी, वह मेरे पास आ रहा है। तो यहाँ पर आपको अगर इन चीज़ों के बारे में अच्छी तरह जानकारी है तो आप क्या भर दोगे, to, he is coming to me. Okay, okay dear friends and students, thank you for watching this video, have a good day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।